तालिबान के लड़ाके अब आधिकारिक तौर पर अफगानिस्तान के सैनिक हो गए हैं। हिजरा स्टूडियो ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें तालिबानी परेड करते नजर आ रहे हैं। अफगान के अल फातीह कैंप में तालिबान ने अपना जोर भी दिखाया है।
अफगानिस्तान में तालिबान राज आने के बाद अब अपनी ताकत बढ़ा रहा है। तालिबान ने परेड किया और अपनी ताकत दिखाई, लेकिन इस विक्ट्री परेड में तालिबान कमांडरों के चेहरे को छुपाया गया है और ये पूरी विक्ट्री परेड तालिबानी झंडे के नीचे की गई। एक्सपर्ट्स का मानना है कि तालिबानी कमांडरों के चेहरे इसलिए छुपाए गए हैं क्योंकि उन्हें दूसरे देश पहचान न ले, क्योंकि तालिबान के कई ऐसे कमांडर हैं जो दूसरे देशों में वांटेड भी हैं। ये परेड इसलिए भी खास है क्योंकि इसमें वो लोग भी शामिल हैं जिन्होंने 20 सालों तक अमेरिका के खिलाफ जंग लड़ी है। इस परेड में तालिबान ने अपने हथियारों की ताकत भी दिखाई है। ये परेड दुनिया के लिए चिंता का सबब तो है ही, लेकिन सबसे ज्यादा अमेरिका को चौंकाती है क्योंकि अमेरिका ने इन हथियारों को अफगानिस्तान को दिया था जो अब तालिबानियों के पास है। और तो और अब उनकी बदली हुई सेना का ये परेड देखिए कैसे तालिबान के सैनिक मॉडर्न हो रहे हैं।
उधर अफगानिस्तान पर कब्जा करने के बाद तालिबान के जखीरे में ऐसे ऐसे हथियार आ गए हैं जो दुनिया के कई देशों के पास नहीं हैं। तालिबान कब्जे में लिए गए सैन्य उपकरणों का प्रदर्शन भी कर रहा है।
अमेरिकी सैनिकों की वापसी के बाद तालिबान के हाथ अमेरिका के अत्याधुनिक हथियारों का जखीरा लग गया है। ये हथियार जितने मॉडर्न हैं उतने घातक भी। इन हथियारों के कब्जे में आने के बाद तालिबानियों की ताकत कई गुना बढ़ गई है। तालिबान अब और खतरनाक हो गया है। अमेरिका में तैयार इन अत्याधुनिक हथियारों और सैन्य साजो सामान की संख्या लाखों में बताई जा रही है। बख्तरबंद गाड़ियों से लेकर युद्धक विमान तक तालिबान के कब्जे में है। 2 हफ्ते पहले तालिबान ने जब अफगानिस्तान पर कब्जा किया था तो उसके पास राइफल और रॉकेट जैसे हथियार थे, लेकिन अब तालिबान के पास फाइटर प्लेन और चॉपर भी हैं। तालिबान ने उन फाइटर प्लेन्स और हेलीकॉप्टर पर कब्जा कर लिया है जिन्हें अमेरिका ने अफगान सेना को दिया था। इनमें ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर से लेकर टुकानो एयरक्राफ्ट तक शामिल हैं। कुछ दिन पहले तक तालिबान के कमांडर्स को भी अंदाजा नहीं रहा होगा कि उनके पास दुनिया के बेहतरीन मिलिट्री विमान और हेलीकॉप्टर होंगे, लेकिन आज तालिबान के बेड़े में ऐसे सैन्य एयरक्राफ्ट हैं जो दुनिया के कई देशों की वायुसेना के पास नहीं है। इसलिए तालिबान लगातार इन हथियारों का प्रदर्शन भी कर रहा है।
तालिबान ने भले ही महिलाओं पर जुल्म किया, लेकिन वहां की महिलाएं झुकने को तैयार नहीं हैं। वो सड़कों पर उतरकर मौलिक अधिकार की लड़ाई लड़ रही हैं।
ये तालिबान का विरोध है, महिलाओं का आक्रोश है, ये हक हुकूक की लड़ाई है। ये संदेश है कि अमेरिका भले ही अफगानिस्तान से चला गया, लेकिन हम अपने हौसलों की बदौलत तालिबान के खिलाफ आवाज बुलंद करते रहेंगे, कहते रहेंगे do not be afraid, हम नहीं डरेंगे, हम नहीं डरेंगे।
ये अफगानिस्तान के हेरात प्रांत की तस्वीरें हैं। यहाँ महिलाएं इकट्ठी हुई, विश्वविद्यालय की छात्राएं इकट्ठी हुई, सरकारी महिला कर्मचारी जमा हुई और तालिबान के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। वो कह रही हैं कि अफगानिस्तान ने जो 20 सालों में हासिल किया है उसे ऐसे गंवा नहीं सकते। उन्हें कार्यालयों में काम करने दिया जाए, स्कूल आने दिया जाए, पार्लर चलाने दिया जाए, बिना रोक टोक बाजार आने दिया जाए। वो स्वतंत्र हैं, अफगानिस्तान की महिलाएं हैं, खुद में संस्कार समेटे, अपने अधिकार समेटे। शिक्षा, सुरक्षा और काम उनका मौलिक अधिकार है।
तो जो लोग पहले जेलों में थे अब उन लोगों के हाथ में उन्हीं जेलों की कमान है। तालिबान नेताओं का एक वीडियो सामने आया है जिसमें तालिबानी कमांडर अफगानिस्तान की सबसे बड़ी जेल का दौरा कर रहे हैं।
तालिबानी गाड़ियों का काफिला है, तालिबान लीडरों का लश्कर है, गाड़ियों में तालिबानी बैठे हुए हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया में काफी वायरल है। बताया जा रहा है कि अफगानिस्तान में प्रो तालिबानी हैंडल ने इस वीडियो को रिलीज किया है। इसके बाद से तालिबानी कमांडरों के जेल दौरे का ये वीडियो वायरल हो गया। ताजपोशी से पहले तालिबानी नेताओं ने अफगानिस्तान के सबसे बड़े बगराम जेल का मुआयना किया। Taliban leader Anas Haqqani Bagram jail को देखने पहुंचा। कई तालिबानी नेता भी उसके साथ मौजूद रहे। अफगानिस्तान में बगराम एकमात्र जेल है जिस पर अमेरिकी सैनिकों का नियंत्रण था। बगराम जेल में ही सबसे खतरनाक आतंकी रखे जाते थे। अब ये जेल भी तालिबान के कब्जे में है। नई सरकार बनेगी तो जेल में कौन रखा जाएगा और कौन नहीं, किसे सजा होगी और किसे नहीं, ये अब तालिबान तय करेगा।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।